आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, मैं अक्सा वहीद अंसारी और आप देख रहे हैं MNS NEWS. आइए देखते हैं आज की खास खबरें। गडकरी ने नागपुर में शुरू किया हर घर तिरंगा अभियान। देश में 13 से 15 अगस्त तक चलने वाले हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने नागपुर में की है। जिला कलेक्टर आर विमला, खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के सदस्य जयप्रकाश गुप्ता उपस्थित थे। गडकरी ने अपने आवास पर तिरंगा फहराकर अभियान की शुरुआत की। जिला कलेक्टर ने उन्हें नागपुर शहर समेत पूरे जिले में इस अभियान की तैयारियों की जानकारी दी। पूरे जिले में 12 लाख तिरंगा फहराया जाएगा। झंडों के निर्माण के लिए जिला परिषद के CEO Yogesh Kumbeshkar के मार्गदर्शन में एक बचत खाता शुरू किया गया है। नागरिकों को वृत्तचित्र, पैम्फलेट आदि के माध्यम से राष्ट्रीय ध्वज फहराने के नियमों की जानकारी दी जा रही है। इस बीच स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर देश भर में 20 करोड़ से अधिक घरों तक पहुंचने के लिए हर घर तिरंगा अभियान जोरों पर चल रहा है। घरों के ऊपर तिरंगा फहराया जाएगा, जिसमें शैक्षिक स्थान, सार्वजनिक क्षेत्र के प्रतिष्ठान, वाणिज्यिक प्रतिष्ठान, गैर सरकारी संगठन, restaurant, shopping complex, toll plaza और पुलिस स्टेशन में भी शामिल है। हर घर तिरंगा आजादी का अमृत महोत्सव के तत्वावधान में लोगों को तिरंगा घर लाने और भारत की आजादी के 75वें वर्ष को चिन्हित करने के लिए इसे फहराने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए यह अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान का उद्देश्य तिरंगे के साथ संबंधों को औपचारिकता से अधिक व्यक्तिगत बनाना है। पहल के पीछे का विचार लोगों के दिलों में देशभक्ति की भावनाओं को जगाना और भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देना है। ध्वज के साथ संबंध हमेशा व्यक्तिगत से अधिक औपचारिक और संस्थागत रहा है। स्वतंत्रता के 75वें वर्ष में एक राष्ट्र के रूप में ध्वज को सामूहिक रूप से घर लाना इस प्रकार न केवल तिरंगे से व्यक्तिगत संबंध का एक कार्य बल्कि राष्ट्र निर्माण के प्रति हमारी प्रतिबद्धता का प्रतीक भी माना जाएगा।
देश भर में 13 से 15 अगस्त तक चलने वाले हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने नागपुर में की। जिला कलेक्टर आर विमला, खादी ग्रामोद्योग आयोग के सदस्य जयप्रकाश गुप्ता उपस्थित थे। गडकरी ने अपने आवास पर तिरंगा फहराकर अभियान की शुरुआत की। जिला कलेक्टर ने उन्हें नागपुर शहर समेत पूरे जिले में इस अभियान की तैयारी की जानकारी दी। पूरे जिले में 12 लाख तिरंगा फहराया जाएगा।
झंडों के निर्माण के लिए जिला परिषद के सीईओ योगेश कुंभेस्कर के मार्गदर्शन में एक बसंत घाट शुरू किया गया है। नागरिकों को वृत्तचित्र, पैम्पलेट आदि के माध्यम से राष्ट्रीय ध्वज फहराने के नियमों की जानकारी भी दी जा रही है। इस बीच स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर देश भर में 20 करोड़ से अधिक घरों तक पहुंचने के लिए हर घर तिरंगा अभियान जोरों पर है। घरों के ऊपर तिरंगा फहराया जाएगा, जिसमें शैक्षणिक संस्थान, सार्वजनिक क्षेत्र के प्रतिष्ठान, वाणिज्यिक प्रतिष्ठान, गैर सरकारी संगठन, restaurant, shopping complex, toll plaza और पुलिस स्टेशन में शामिल है। हर घर तिरंगा आजादी का अमृत महोत्सव के तत्वाधान में लोगों को तिरंगा घर लाने और भारत की आजादी के 75वें वर्ष को चिन्हित करने के लिए इसे फहराने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए एक अभियान है। इस अभियान का उद्देश्य तिरंगे के साथ संबंधों को औपचारिक से अधिक व्यक्तिगत बनाना है। पहल के पीछे का विचार लोगों के दिलों में देशभक्ति की भावना को जगाना और भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देना है। ध्वज के साथ संबंध हमेशा व्यक्तिगत से अधिक औपचारिक और संस्थागत रहा है। स्वतंत्रता के 75वें वर्ष में एक राष्ट्र के रूप में ध्वज को सामूहिक रूप से घर लाना इस प्रकार न केवल तिरंगे से व्यक्तिगत संबंध का एक कार्य बल्कि राष्ट्र निर्माण के प्रति हमारी प्रतिबद्धता का प्रतीक भी बन जाता है।
अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल फोन पर भी देख सकते हैं। मोबाइल फोन पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। Insta, link, Twitter, high cook, Facebook और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर भी हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं www.mnsnewstvapp.com पर। फिलहाल दर्शकों, वक्त हो चला है एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरों को। बने रहे MNS news live के साथ, क्योंकि सच जरूरी है। नमस्कार।
ये है MNS news network और आप देख रहे हैं MNS news.